प्रधानमंत्री जी ने जो आह्वान किया है चार अप्रैल को रात को नौ बजे नौ मिनट के लिए दीपक जलाने का, कैंडल लाइट करने का और या मोबाइल फ़ोन की लाइट लेकर के बाहर अपने लॉबी में आने का और इस समय घर की जो लाइट्स हैं उनको ऑफ़ करने का, इसको लेकर के कुछ चर्चाएँ शुरू हुई हैं। और ऐसी बात जानकारी में आ रही है कि अगर लाइट घर की बंद कर दी जाएंगी तो उससे ग्रिड फेल होने का डर हो जाएगा और इससे बिजली संकट हो सकता है चार पाँच दिन के लिए। जबकि मैं वैज्ञानिक तो नहीं हूँ, बिजली का इंजीनियर भी नहीं हूँ, लेकिन ये महसूस करता हूँ कि इसको हम सकारात्मक भी सोच सकते हैं कि इससे बिजली की भी बचत होगी और ऊर्जा का जो नुकसान है उससे हम बचेंगे। क्योंकि ऐसा नहीं है कि घर में सिर्फ जो लाइट्स हैं वो उसी में बिजली खर्च होती है। हमारे बहुत सारे इक्विपमेंट्स घर के अंदर हैं, चाहे वो वॉशिंग मशीन है, टीवी है, फ्रिज हैं और बहुत सारी चीज़ें, तो उनमें बिजली लगातार खर्च होती रहती है। दूसरी चीज़ एक ये भी सामने कुछ लोगों ने लाई और राजनीतिक भावना से भी ऐसा हो जाता है कि हमें विरोध करना है। विरोध करना एक राजनीतिक धर्म भी है, लेकिन हमेशा सकारात्मक हो तो अच्छा है। और जिस समय राष्ट्रीय संकट का दौर होता है उस समय विरोध नहीं, उसमें सहयोगी ही हमें होना चाहिए। उन्होंने कहा कि हम कैंडल लाइट जलाने का क्या नया शगुफा छेड़ दिया है, हम कैंडल लाइट नहीं जलाएंगे। <laughs> मुझे लगता है कुछ दिन पहले सब लोग कैंडल लाइट लेकर के ही आ रहे थे। जिस समय चाहे वो हमारे सैनिकों के ऊपर पुलवामा में हमला हुआ हो, सब लोग कैंडल लाइट लेकर के, हिंदू मुस्लिम स्त्री पुरुष बच्चे सब आ गए। ऐसे ही जिस समय निर्भया के ऊपर जो है इतना बड़ा अनाचार हुआ, उस समय सब पूरा देश कैंडल लाइट लेके आया हुआ था। तो ये कोई आस्था से जुड़ी हुई चीज़ें नहीं हैं, ये भावना से जुड़ी हुई चीज़ है कि जिस समय हमें अपने भाव व्यक्त करना है तो उसके लिए मोमबत्ती है या दीपक है या टॉर्च है, उन सब का प्रयोग हमें करना ही चाहिए। और थोड़ा सा सकारात्मक सोच रखें, ख़ास तौर से संकट के समय तो सकारात्मक सोच और सहयोग, ये दो ही ऐसे रास्ते हैं जिसमें हम संकट पर पार पा जाते हैं, चाहे वो देश की सीमाओं पर हमला है और या फिर ये छद्म हमले हैं।